चले दूसरे दिर बात करते हैं Samsung Galaxy A8 Plus 2018 जो कि जन्वरी में लाँच हुआ था उसके audio update के बारे में और अगर आप यूजर है Samsung A series के तो ये वीडियो आप पूरा देखिए जैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह कि आपको टेक से related news देखने को मिलेगी तो मेरा ना मेरे टेक आई ये इस वीडियो को शुरू करते हैं अगर आप A series के कोई भी फोन के यूजर है या 8 Plus 2018 के यूजर है तो आज मैं उसके audio update के बारे में अदर बात करूंगा नॉमली में 8 Plus 2018 फोकस करूंगा फिर भी आप अगर 8 Plus 2018 खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिए तो आज हम बात करेंगे Android Oreo update के बारे में तो नॉमली ये Samsung ने ये फोन Android 7.1.1 नूगर पे लाउंच कर सकता था और नॉमली Samsung का software development में इदर हाथ नहीं देता है और नॉमली इसकी software development की जो policy रहती है वो बहुत ही लेट होती है और होता क्या है कि August के टैम पे कोई भी Android operating system आता ह गूगल के तरव से उसके एक या दो साथ बाद में रेंजर को मिलता है इदर Android का अपडेट Samsung की तरव से तो हुआ क्या 2017 के टाइम पे गूगल ने ऑगूगल ने ऑगूस में Android Oreo लाउंच कर दिया और अभी Samsung ने जो फोन 8 प्लस 2018 लाउंच किया है Android Nougat पे लाउंच किया है ज अपडेट 8 प्लस के लिए पर अब Oreo का अपडेट आपको अधर मिलेगा Q3 2018 में Q3 2018 मतलब आपको अधर अपडेट एक्सपेक्टेड है जून जुलाय और सेप्टेमबर के टाइम पे जो की बहुत लेट है और अगर आपने एप्लस 2018 खरी रहा है तो आपको इदर थोरा सा व करने के लिए और उनको Android पहुंचाने के लिए इदर 8 प्लस 2018 को बहुत वेट करना होगा Android अपडेट के लिए और Android P का भी अपडेट आपको अप्डेट 8 प्लस 2018 में देखने को इदर मिल जाएगा वागी यही न्यूस थी जो मुझे आपको चैनल के पहुंचानी थी तो चल है कि आपको Samsung Xiaomi से लेटेट नियूज और Android इसे लिटोर्स देखने को मिलेंगे तो मैं में तो आप से अगले वीडियो में